हेलो एवरिवन हमारा जो मिशन अबैकर्स है उसमें हम क्या चाते हैं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो हैं वो अबैकर्स की ट्रेनिंग लें और ज्यादा से ज्यादा अबैकर्स ट्रेनर्स जो हैं वो ट्रेनिंग लेके आगे बच्चों को अबैकर्स के लिए ट्रेंड क करें और इस mission में हमारा purpose है कि हम कुछ free training sessions जो हैं वो conduct करें तो आज का जो training session है उसमें मैं basics of abacus बताने वाला हूँ abacus सीखने के लिए आपको क्या चाहिए यह जो अभी आप देख रहें उस screen के उपर इसको कहते है abacus tool ठीक है आज इसका मैं आपको basics बताने वाला हूँ तो यह abacus tool है यह आप कहलो कि इसका जो है वो frame है ओके और यह इसके अंदर जो है यह beads है राइट बैककस का यह वाला part जो है इसको आप यह कहलो कि यह result देने के लिए result भार है जैसे calculator पे जो होती screen जिसके उपर result आते हैं उसी तरह से आप माल दो कि यह manual calculator है और अगर इसकी value आपने zero करनी है उसके पहले मैं आपको बता दू कि abacus को पकड़ना कैसे है abacus को आपने हमेशा जो है अपने left hand की last वाली two finger और thumb के साथ पकड़ना है ऐसे ओके यह two fingers आपकी free होंगी ओके और उसके बाद अगर abacus का जो आपने value zero करनी है हर बार आपको reset करना पड़ेगा तो उसके लिए आपको यह two fingers के साथ जो है इसको reset करना पड़ेगा जब कोई भी bead जो है वो इसके साथ टच नहीं कर रहा it means now the value is zero ओके और second thing आपने यह याद रखनी है कि abacus में यह जो उपर वाले beads है इनकी value होती है 5 ठीक है इनको हमने finger के साथ नीचे करना है और यह जो होते है इसकी value होती है 1 ओके तो अगर हम बोलें कि इस time जो है abacus की कितनी value है एक तो हम middle से शुरू करेंगे कभी भी ठीक है जो center में white point है वहाँ से शुरू करेंगे तो now what is the value of this abacus so you will count 1, 2, 2 beads अगर मैं यह उपर वाला bead नीचे कर देता हूं तो इसकी value 5 है 5, 6, 7 अभी जो है इसकी value है 7 और अगर हम इसको reset कर देते हैं तो इसकी value है 0 आज के लिए इतना ही काफी अगर आप लोग abacus training लेना चाहते हैं तो हमारे number 84278-29974 पर हमें call करें और उसके बाद आप अपना abacus center जो है start कर सकते हैं कोई franchisee fees नहीं है कोई royalty fees नहीं है